Hi, welcome you in English Depo. This is Pawan me. You are going to study the last lesson. Dear, आज आप The Last Lesson जिसको अल्फांसो डॉडेट ने लिखा है, ये आपका पहला चैप्टर है। इसके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस को और लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस को दोनों को समझेंगे बहुत ही अच्छे तरीके से। एग्जाम में लिखना कैसे है, इन सब चीजों को समझेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपसे कहूंगा, अगर आपको The Last Lesson चैप्टर का सारांश नहीं पता, कहानी का सार नहीं पता, तो आपको थोड़ा सा डिफिकल्ट लग सकता है ये आंसर्स इसके। मैंने यहां पे संपूर्ण क्वेश्चंस को कलेक्ट किया है जितना भी बन सकता है। अगर आप इनको पढ़ लेते हैं, इस पूरी वीडियो को देख लेते हैं, तो इस चैप्टर से एक भी क्वेश्चन पूछे और आपको ना पता हो, ऐसा नहीं हो सकता। लेकिन अगर सारांश नहीं पता तो पहले उसकी वीडियो को देख लो, चैनल पर मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी The Last Lesson के समरी की, आई बटन पर मिल जाएगी, आप जरूर देख लीजिए, तब इस चैप्टर को पढ़िए, तब इस क्लास को पढ़िए, ज्यादा मजा आएगा। बढ़ते हैं, आज हम अपने क्वेश्चंस को देखते हैं। शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस को हम पहले देखेंगे, बट उससे पहले आपको बता दें कि आपको शॉर्ट आंसर लिखने हैं, मतलब 40 वर्ड के अंदर लिखने हैं। कुछ क्वेश्चंस के जवाब हो सकते हैं 40 से अधिक, लेकिन मैक्सिमम कोशिश करिए कि 40 वर्ड्स के अंदर लिख देने हैं, ठीक है, नॉट मोर देन 40। हमारा पहला क्वेश्चन है, what was the bulletin board, how was it important. Bulletin board क्या था और यह कैसे महत्वपूर्ण था? देखो, the bulletin board was a notice board. ये आपको पहले ही मैं बताया था जब कहानी का सार बता रहे थे ना। बुलेटिन बोर्ड क्या था? एक नोटिस बोर्ड था जहां से सारी सूचनाएं प्रकाशित होती थी, जहां पर सारी सूचनाएं वहीं पर निकल के आती थी। युद्ध में हारने की सूचना वहीं पर से निकल के आई थी, सेना में वैकेंसी की सूचना वहीं पर से निकल के आई थी, सारे अधिकारी का आदेश वहीं पर निकलते थे, वही बुलेटिन बोर्ड पर आ, मिलता था। तो बुलेटिन बोर्ड एक सूचना प्रसारण केंद्र था और यहां पर सारे ऑफिशियल आर्डर्स पोस्टेड होते थे। It was important because it conveyed the German order to replace French with German in schools. ये इसलिए भी इंपॉर्टेंट था क्योंकि जर्मन से आदेश आया था कि फ्रेंच की स्कूलों में फ्रेंच को बदल करके जर्मन पढ़ाया जाएगा। इट वाज इंपॉर्टेंट बिकॉज ये इंपॉर्टेंट था क्योंकि it conveyed the German order, ये जर्मन, जर्मन के आर्डर को पोस्ट किया था और क्या कहा था, replace French with German in school, स्कूलों में फ्रेंच को रिप्लेस करके जर्मन पढ़ाया जाए, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट था। याद है? आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है, what did M Hamel say when Franz reached to the school. M Hamel ने क्या कहा when Franz reached to the school, जब फ्रांज स्कूल पहुंचा।
तो आपको याद होना चाहिए एम हैमेल ने क्या कहा था। जैसे ही फ्रांज ने दरवाजा खोला तो एम हैमेल ने कहा, बेटे जाओ अपनी सीट पर बैठो, हम तो तुम्हारे बिना ही शुरू करने वाले थे। तो when Franz arrived late to school, Franz late पहुँचा था ना, तो when Franz arrived late to school, जब फ्रांज लेट में पहुँचा school, M Hamel the teacher said, तो एम हैमेल जो उसके टीचर थे उन्होंने कहा, go to your place quickly, जल्दी अपने स्थान पर जाओ, my boy, we are beginning without you, हम तो तुम्हारे बिना ही शुरू करने वाले थे। याद आया ना? आगे बढ़ते हैं, next question, what did M Hamel speak first in the class that day about the last lesson? What did M Hamel speak first? सबसे पहले एम हैमेल ने क्या बोला था इन द क्लास, क्लास में that day about the last lesson, last lesson के बारे में उस दिन सबसे पहले क्लास में एम हैमेल ने क्या बोला था? तो क्या बोला था? सबसे पहले तो एम हैमेल क्या किए, अपनी चेयर पे बैठे थे, याद आ रहा है, अपनी चेयर पे बैठे थे। एम हैमेल ने फिर बहुत ही जेंटल और ग्रेव टोन में अनाउंस किया था, बहुत ही काइंड आवाज में उन्होंने बोला, my children, this is a last lesson I shall give you, because an order had come from Berlin to teach you only German in the school of Alsace and Lorraine. उन्होंने बताया था ना, कुर्सी पर बैठते ही बताया था कि मेरे बच्चों ये आज अंतिम पाठ है जिसे मैं पढ़ाने जा रहा हूँ, क्योंकि जर्मन से आदेश आया है, बर्लिन से आदेश आया है कि अब फ्रेंच, अ, क्या बोलते हैं, फ्रेंच की स्कूलों में, Alsace, specially Alsace and Lorraine में जर्मन पढ़ाई जाएगी, फ्रेंच नहीं। वहाँ पे मैंने कहानी में बताया था ना, वही जवाब है यहाँ पे। आगे नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, that is what did Franz think after hearing about the last lesson. ये लास्ट लेसन के बारे में सुनकर फ्रांज ने क्या सोचा था? मैंने कहा था कि फ्रांज ने क्या सोचा, उसके पूरे के पूरे उसके कान खड़े हो गए। क्या हो गए थे? कान खड़े हो गए। बेचारा सोचा यार बड़ी मुश्किल से तो मैं लिखना सीख पाया था, अब मैं लिखना पढ़ना कुछ ना सीख पाऊँगा। मैं कभी बहाने बनाता था इसको सीखने के लिए, अब आज क्या हो गया। देखो क्या आंसर है, after hearing about the last lesson, last lesson के बारे में सुनने के बाद क्या हुआ, Franz felt deep sense of regret, Franz को बहुत दुख हुआ। And wished that he had studied more diligently, और उसने यह भी बताया कि उसने इसको बहुत ही कम ध्यान देकर के पढ़ा था। He lamented not paying more attention, उसको कष्ट हो रहा था कि वो अधिक ध्यान क्यों नहीं दे पाया अपने इस पाठ पर, ड्यूरिंग हिज फ्रेंच लेसन, अपने फ्रेंच के लैंग्वेज को सीखने के लिए। And wished he had learn more of his native language, और अभी वो इच्छा कर रहा था काश उसको और वक्त मिल जाता अपनी मातृभाषा सीखने के लिए। तो फ्रांज ने क्या सोचा, उसने सोचा कि काश मुझे और समय मिल जाए, मैं अपनी इस मातृभाषा को सीख पाऊँ, क्योंकि जब तो मेरे पास मौका था मैं इसको बहुत ही अच्छे से नहीं सीखा, मुझे आज इसका बहुत दुख हो रहा है। यही सोचा था ना उसने। आगे है हमारा next question, did Franz recite the participles how.
फ्रांज के टीचर ने कहा था ना कि वो एम हैमेल ने कहा था कि वो पार्टिसिपल पर प्रश्न पूछेंगे, पहले ही बताया गया था, सबसे पहले शुरुआती में ही। तो और फ्रांज ने कहा था कि मुझे पार्टिसिपल का पी भी नहीं पता। तो कह रहा है क्या did Franz recite the participle, क्या फ्रांज ने पार्टिसिपल सुनाया? पता ही नहीं तो सुनाएगा कहां से, तो क्या बोलेंगे? No. Franz tried to recite, नहीं सुना नहीं पाया। और कैसे, अगर सुनाया नहीं तो कैसे क्या हुआ? हाँ तो कोशिश किया सुनाने का, यस भी कर सकते हो, बट नो सुना नहीं पाया। Franz tried to recite, Franz ने रिसाइट करने की कोशिश किया, सुनाने की कोशिश किया, क्या? The rules of participle, participle के रूल को, बट ही कुड नॉट, लेकिन वो सुना नहीं सका। He got stuck over the first word, पहले ही वर्ड पर रुक गया। First because he had not learn them well during his previous lesson, क्योंकि पिछली क्लासेस में वो अच्छे से ध्यान दी कर पढ़ा नहीं था, इसलिए वो सुना नहीं सका। ठीक, क्यों नहीं सुना सका? क्योंकि वो पिछली क्लासेस में अच्छे से ध्यान देकर नहीं पढ़ा था। हुआ क्या था? पहले ही वर्ड पर मिक्स हो गया था। ठीक है, next question that is whom did M Hamel blame for the ignorance of sorry ignorance in studies, why? M Hamel किसको ब्लेम करे? जब वो सुना नहीं पाया तो वो डर के खड़ा हो गया था ना, तो फिर एम हैमेल ने कहा था बेटे फ्रांज डरो मत, हम तुमको डांटेंगे नहीं, आज तुमको खुद ही कष्ट का दुख का एहसास खुद ही हो रहा होगा। फिर उन्होंने कहा क्या? उन्होंने कहा कि तुम्हारी अकेले की गलती नहीं है इसको ना सीखने में। कैसे कहा? M Hamel blamed parents, M Hamel ने पेरेंट्स को ब्लेम किया पहले। उन्होंने कहा कि आपके मम्मी पापा क्या चाहते हैं, आप किसी फर्म में, आप किसी मिल में जाकर के काम करो और सेंडिंग, अ, स्कूल भेजने के बजाय आपको किसी फर्म या किसी मिल में भेजना चाहते हैं। And blamed himself for not fulfilling his duty, और अपने आप को भी ब्लेम किया, पेरेंट्स को भी ब्लेम किया कि आपको वो मिल में फर्म में काम कराना चाहते हैं, पैसा कमवाना चाहते हैं, और खुद को भी ब्लेम किया, एंड ब्लेम्ड हिमसेल्फ, अपने आप को भी ब्लेम किया, not fulfilling his duty as a teacher sincerely, ईमानदारी पूर्वक ड्यूटी नहीं कर सका कोई कभी कभी वो। कैसे? By sending the children to water the plants, क्योंकि वो बच्चों को पानी देने के लिए भेजते थे पौधे में, in the garden, and declaring a holiday whenever he wanted to go for fishing, और कभी-कभी वो छुट्टी भी कर देते थे जब वो फिशिंग करना जाना चाहते थे। इस तरीके से उन्होंने पेरेंट्स को और खुद को ब्लेम किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what did M Hamel say about the language and its importance? M Hamel ने कहा, कहा था इस लैंग्वेज और इसके महत्व के बारे में। तो हमने बताया था ना आगे, अ, एम हैमेल ने बहुत कुछ कहा और उसमें इन्होंने यह भी कहा था कि अपनी जो फ्रेंच लैंग्वेज है ये सबसे महत्वपूर्ण और बहुत ही खूबसूरत लैंग्वेज है, क्लियरेस्ट है, लॉजिकल है, तार्किक है।
तो M Hamel told his students that the French language was the most clearest, most logical and most beautiful language in the world. बताया था ना मैंने भी। In the world he asked them to guard the French language. और क्या कहा उन्होंने? उन्होंने कहा कि अपनी इस फ्रेंच लैंग्वेज को गार्ड करो, अपनी इस फ्रेंच लैंग्वेज की रक्षा करो, एंड नेवर फॉरगेट इट, और इसको कभी मत भूलना। क्यों? Because when a people are enslaved, जब कोई इंसान गुलाम हो जाता है, as long as they hold fast their language, जब तक वो अपनी लैंग्वेज को पकड़े रहेंगे ना, अगर लंबे समय तक वो अपनी लैंग्वेज को पकड़े रहेंगे, अपनी लैंग्वेज को जानते रहेंगे, तो मानो ये उनके पास जेल की चाबी का काम करेगी। इसीलिए ये हमने चैप्टर में भी पढ़ा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what did Franz think about the pigeons? अब फ्रांज इन सब के बारे में दुख व्यतीत कर रहा था, फिर उसका लिखने की क्लास चली थी, लिखने की क्लास के बाद उसने बोला कि कुछ भंवरे उड़ के गए लेकिन कोई उन पर ध्यान नहीं दिया। फिर मेरा ध्यान चला गया कबूतरों के ऊपर जो छत पे बैठे थे, और जब ध्यान गया तो मैंने सोचा क्या, वही बता रहा है, वहां पे भी बताया था, यहां पे भी सुनो। फ्रांज थॉट, फ्रांज ने सोचा, whether they would make even the pigeons sing in German. क्या ये जर्मन वाले प्रशियन सैनिक, जर्मन वाले क्या कबूतरों को भी जर्मन में गाने के लिए मजबूर कर देंगे? ही मेंट दैट, उसका यह मतलब था, क्यों? उसका यह मतलब था कि they had grown up using French. हम सब फ्रेंच वाले, फ्रेंच लोग अपना सोच रहा है कि हम लोगों ने तो फ्रेंच लैंग्वेज को पढ़ते पढ़ते, सीखते सीखते, बोलते बोलते पले बढ़े हैं। नाउ टेकिंग इट अवे, और वो हमारी मातृभाषा को हमसे दूर लेके जा रहे हैं, जो कि अनफेयर है, अनुचित है। तो क्योंकि द लैंग्वेज, जो लैंग्वेज होती है वो नेचुरल होती है, स्वाभाविक होती है हमारे लिए, और वैसे ही कबूतरों के लिए भी उनकी लैंग्वेज स्वाभाविक है, तो क्या वो कबूतरों से भी ऐसा करवाएंगे? यही सोचा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what did M Hamel observe there at last? M Hamel ने अंत में क्या ऑब्जर्व किया? तो क्या ऑब्जर्व किया था? At last M Hamel observe everything in the classroom. Class में जितनी भी चीजें थी सबको वो देख रहे थे ना। अरे वो उन्होंने ऑब्जर्व किया डेस्क बेंच को जो कि स्मूथ हो चुकी थी, अखरोट के पेड़ को देखा था जो गार्डन में बहुत लंबा हो चुका था, अपने लता के पौधों को देखा था जो खिड़कियों से छत पर पहुंच चुका था, याद आ रहा है मैंने बताया था सारांश में, और भी बहुत सारी चीजें देखा था। और क्यों? क्योंकि वो हर चीज को अपने दिमाग में फिट कर लेना चाहते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, डियर टेंशन मत लो, अगर आपको याद भी करना होगा या कभी आपको आवश्यकता पड़ेगी तो इसकी पीडीएफ आपको हमारे Whatsapp Channel पर मिल जाएगी, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहां से आप चैनल को ज्वाइन कर लेना, वहां पे आपको इसकी पीडीएफ मिलती रहेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what happened when church clock struck 12? क्या हुआ जब चर्च की घड़ी में 12 बज गए? क्या हुआ था? प्रशियन आर्मी ड्रिलिंग करके, ट्रेनिंग करके लौट रहे थे, खिड़कियों से आवाज आ रही थी। फिर एम हैमेल अपनी सीट पर, चेयर पर खड़े होते हैं, पीछे मुड़ करके बोर्ड में पूरी ताकत से लिखते हैं वायोला फ्रांस। उसके बाद वो गेस्चर करते हैं, इशारा करते हैं, स्कूल खत्म हुई, आप जा सकते हो। यही तो हुआ था ना, तो वही तो है। The moment the church clock struck 12, वो समय जब चर्च की घड़ी में 12 बजा, the Prussian army came to take over, Prussian army वापस जा रहे थे। M Hamel stood up, M Hamel खड़े हो गए, वांटेड टू टेल समथिंग, कुछ कहना चाहते थे लेकिन वो अटक जा रहे थे। His voice was choked, he gathered his strength, उन्होंने अपनी पूरी ताकत लगाई, and wrote on the black board as large as he could, उतना बड़ा जितना बड़ा लिख सकते थे वो लिखे बोर्ड, ब्लैक बोर्ड में। क्या लिखे? वायोला फ्रांस, मतलब फ्रांस जिंदाबाद, एंड डिसमिस द स्कूल, और स्कूल को बंद कर दिए। याद हो जाएगा। नेक्स्ट है, in the last lesson, name the countries who are fighting and describe the content of bulletin board. ये क्वेश्चन अगली बार एग्जाम में आया था। In the last lesson by Alphonso Daudet, Alphonso Daudet ने लिखा ना लास्ट लेसन को, तो in the last lesson by Alphonso Daudet, the two countries that were fighting were French and Germany. कौन कौन सी दो कंट्री थी? फ्रांस और जर्मनी फाइटिंग कर रही थी। The story is set during the Franco Prussian war. और ये जो The Last Lesson की स्टोरी है, हमने बताया था ये कब शुरू हुई थी? फ्रैंको प्रशियन वार के समय में शुरू हुई थी, 1870 से 71 के मध्य। अब यहाँ पे और एक क्वेश्चन है, describe the content of bulletin board. Bulletin board के बारे में बताओ, पहले भी क्वेश्चन बता चुका हूँ, फिर सुन लो। On the bulletin board which is board where important news is put up. Bulletin board के बारे में जब बात आती है तो ये वही बोर्ड होता है जहाँ पे महत्वपूर्ण सूचनाएँ रखी जाती हैं, महत्वपूर्ण सूचनाएँ प्रकाशित की जाती हैं। There was a big announcement, और वहाँ पे एक बहुत बड़ी घोषणा कर दी गई थी। इट सेड दैट, ऐसा कहा गया था कि in Alsace and in Alsace people would no longer learn in French. People जो होंगे वो फ्रेंच नहीं सीखेंगे। Instead they had to learn in German, इसके बजाय उनको जर्मन सीखना होगा। ये भी बुलेटिन बोर्ड का कंटेंट था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, in what way according to M Hamel does the mother tongue serve even the enslaved people. किस प्रकार एम हैमेल के अनुसार किस प्रकार मदर टंग गुलाम लोगों की हेल्प करती है? तो हमने क्वेश्चन देखा है, वही क्वेश्चन है, घुमा के दिया है। एग्जाम में क्या करते हैं, घुमा के ही देते हैं, आपका दिमाग चक्कर खा जाए, बट आपको चक्कर नहीं खाए। सर घूमे चक्कर खाए, दिल दिल से टक्कर खाए, ऐसा ही कुछ था ना। मैं खोया या तू खो गई, ठीक, तो कोई ना खोना एग्जाम के समय में। वो एग्जामिनर घुमाएगा, सर चक्कर आपका खाएगा, लेकिन खोना नहीं है। आप समझो, वही क्वेश्चन है कि भैया मदर टंग का इंपॉर्टेंस, लैंग्वेज की इंपॉर्टेंस वाली ही question. According to M Hamel the mother tongue serves even the enslaved people by preserving their identity.
एम हैमेल के अनुसार मदर टंग कैसे सेवा करती है? उनकी आइडेंटिटी, उनकी पहचान के रूप में उनकी सेवा करती है, उनके कल्चर के रूप में उनकी सेवा करती है। ही एक्सप्लेन्स दैट, उन्होंने यह भी वर्णन किया था कि जब एक पीपल गुलाम हो जाता है तो जब तक वो अपनी भाषा को पकड़े रखता है तब तक समझो कि उसके पास जेल की चाबी है। ये वर्ड आपने वहां भी देखा था, इसके पहले भी क्वेश्चन में था। तो घुमा के देगा, आप घूमना नहीं। चलो हमारे शॉर्ट आंसर तो खत्म होते हैं, अब हम बढ़ते हैं अपने लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस की तरफ। डियर, इसको आपको 80 वर्ड से ज्यादा में नहीं लिखना होता है, ठीक है, 80 वर्ड से ज्यादा में नहीं लिखना होता है। नेक्स्ट हमारा जो पहला क्वेश्चन है long answer, why was Franz running towards school that day? Franz उस दिन स्कूल दौड़ते हुए क्यों जा रहा था? What did he notice during the way? रास्ते में उसको क्या नोटिस हुआ था? आपको एक बार कहानी याद दिलाऊं, फ्रांज शुरुआती में ही दौड़ते हुए स्कूल जा रहा था ना, क्योंकि वो लेट से निकला था। और रास्ते में उसको क्या होता है, रास्ते में वो नोटिस क्या क्या करता है, वो बर्ड्स के चिर्पिंग को नोटिस करता है, प्रशियन सोल्जर्स के ड्रिलिंग को नोटिस करता है, और क्या नोटिस करता है, बुलेटिन बोर्ड के सामने भीड़ को नोटिस करता है। बस। Franz was running towards school that day because he was getting late. Franz उस दिन दौड़ते हुए स्कूल जा रहा था क्योंकि वो लेट हो रहा था। He had stayed for, started for school very late that morning. वो उस दिन स्कूल बहुत लेट से निकला था, इसलिए लेट था। And on the way for some times he thought not to go to school and spend the day outside. और कुछ समय के लिए तो उसने रास्ते में यह भी सोच लिया था कि वो स्कूल नहीं जाएगा, इसलिए और लेट हो गया था, इसलिए वो दौड़ते हुए जा रहा था। During the way he notice that, रास्ते में उसने नोटिस क्या किया था, the day was warm and bright. दिन जो था वो बहुत ही वार्म था, ब्राइट था। Birds were chirping at the edge of the woods, पक्षियां जंगल में यानी कि पेड़ों पर चहचहा रही थी। Prussian soldiers were drilling in the open fields, Prussian soldiers open field में खुले मैदानों में प्रशिक्षण कर रहे थे, ट्रेनिंग कर रहे थे, sorry. And when he pass the town hall, और जैसे ही वो टाउन हॉल को प्रा-, पास करता है, ही नोटिस दैट, उसने नोटिस करता है कि वहां पे बहुत भीड़ लगी होती है बुलेटिन बोर्ड के सामने। तो यही सारी चीजों को रास्ते में उसने नोटिस किया था। तो लॉन्ग आंसर है, कोई ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, कहानी याद है तो बना सकते हो, खुद से बना सकते हो। नेक्स्ट है, what was the scene inside the class when Franz reached the school? जब फ्रांज स्कूल पहुंचा तो क्लास के अंदर की सीन क्या थी? आपको याद आया, फ्रांज हाँफते हाँफते स्कूल पहुंचा था, और जब फ्रांज स्कूल पहुंचा तो उसने देखा कि सब कुछ बिल्कुल संडे मॉर्निंग जैसा था, सब कुछ बिल्कुल शांत था, सब कुछ शांत था। उसके बाद फिर अंदर देखा विंडो से तो देखता है कि भैया वहां पर सारे बच्चे अपनी अपनी सीट पे बैठे हुए थे। और अंदर जाने के बाद बहुत कुछ देखता है, वो देखते हैं। When Franz reach to school, जब फ्रांज स्कूल पहुंचा, he was surprise to see how quiet it was. तो वो सरप्राइज हो गया था ये देखकर कि ये सब कितना शांत है, because usually There was always a lot of bustle, क्योंकि स्कूल शुरू होता तो बहुत ज्यादा शोर होता था, बट उस दिन नहीं था। Through the window he saw his classmates already in their places. तो खिड़की से उसने देखा कि उसके बच-, अ, क्लासमेट्स अपनी जगह पे पहले से ही थे। M Hamel was walking up and down with the terrible iron ruler. M Hamel अपने रूलर को लेकर के इधर उधर टहल रहे थे। Franz despite being late was given permission by M Hamel to attend his class. और क्या हुआ, और उसने क्या नोटिस किया, उसने यह भी देखा कि उसके टीचर उसको लेट होने के बावजूद भी उसको अंदर जाने की परमिशन दे देते हैं। और जैसे ही वो क्लास में घुसता है वो देखता है कि उसके teacher M Hamel wearing his beautiful special dress, his साथ अ विलेज पीपल, वो अपने टीचर के ब्यूटीफुल ड्रेस को नोटिस करता है। अब विलेज के गाँव के लोगों को नोटिस करता है जो कि बिल्कुल क्वाइट, बिल्कुल शांत बैठे थे अब पीछे की सीटों पर। और वहाँ पे कौन-कौन था, ओल्ड हॉजर थे, फार्मर मेयर था, फार्मर पोस्ट मास्टर थे और बहुत सारे लोग थे। तो इनसाइड की सीन यही तो थी ना, तो यही तो लिखना है, आसान है, सारांश याद हो बस। नेक्स्ट क्वेश्चन है that is how did the announcement of the last lesson affect Lencho. How did the announcement of the last lesson affect Lencho? Last lesson की जो अनाउंसमेंट थी कैसे लेंचो को अफेक्ट करती, सॉरी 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 फ्रेंच को अफेक्ट करती है। The announcement of the last lesson had a profound and immediate effect on Franz. जो अनाउंसमेंट था लास्ट लेसन का वो फ्रांज को बहुत ही गहरा और तुरंत बहुत प्रभाव करता, प्रभावित करता है, बहुत गहरा घाव दे जाता है। At first he was unaware of the significance of the day. पहले तो वो पता ही नहीं था ना उसको दिन के बारे में, आज क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है। He had been running to school in typical reluctance. वो तो रोज की तरह स्कूल भागते हुए जा रहा था। More concerned about his playful activities than his study. पढ़ने के बजाय खेलने के बारे में ज्यादा चिंतित था वो। However, when M Hamel declared it was the last French lesson, और जैसे ही एम हैमेल ने डिक्लेयर किया कि ये अंतिम फ्रेंच लेसन है, तब हुआ क्या था, Franz wood turned upside down. Franz बहुत ही मतलब कि डाउन हो गया। Franz felt a deep sense of grief, regret of sorrow and sorrow. Franz को बहुत गहरा दुख हुआ, बहुत गहरा सदमा पहुँचा। He realized that he had taken his French lesson for granted. उसने उससे महसूस हुआ कि उसने फ्रेंच अपने फ्रेंच के लेसन को बहुत हल्के में ले रखा था। And had not paid enough attention to his study. और अपनी पढ़ाई पर अधिक ध्यान नहीं दिया था। The announcement of the last lesson made him actually aware of the impending loss of his language. और ये जो अनाउंसमेंट था लास्ट लेसन का, वास्तव में उसको बहुत ही गहरा दुख दे गया था। Of his language and culture, और तो और कल्चर आइडेंटिटी की, सभ्यता की आइडेंटिटी, पहचान को भी बहुत गहरा असर पड़ रहा था। He longed to have more time to learn and appreciate French, और वो चाहता था कि उसको और अधिक समय मिले और अपनी लैंग्वेज को सीख जाए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which way did M Hamel blame himself and others for the negligence of the study of French language? किस तरीके से एम हैमेल ने ब्लेम किया था? शॉर्ट आंसर में देख चुके हो। M Hamel blamed himself for the negligence of the study of French language. M Hamel ने खुद को ब्लेम किया था। कैसे? बोले थे ना, he often sent the children to water his flowers and sometimes gave them holiday when he wanted to go fishing. बच्चों को भेज देते थे पानी दे-, देने के लिए पौधों में और फिशिंग के लिए हॉलीडे डिक्लेयर कर देते थे। M Hamel blamed others too for the negligence of the study. M Hamel ने दूसरों को भी ब्लेम किया। किसको? आ, फ्रेंच लैंग्वेज को, अपने उनके बच्चों के पेरेंट्स को भी ब्लेम किया, क्योंकि उनके पेरेंट्स क्या चाहते थे कि वो किसी वर्क में, मतलब किसी कहीं पे जाके वर्क करे, किसी फॉर्म में, किसी मिल में जाकर के, और उनको पैसा कमा के दे। इस तरीके से एम हैमेल ने खुद को और दूसरों को भी फ्रेंच लैंग्वेज को अच्छे से न सीखने के लिए ब्लेम किया था। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, what happened at last, how did M Hamel last the class. अंत में क्या हुआ और एम हैमेल ने क्लास को कैसे लास्ट किया? तो at the church clock at last, अंत में क्या हुआ था? अंत में चर्च क्लॉक जब बारह बज गया चर्च क्लॉक में, उसी समय प्रशियन सैनिक जो थे वो ड्रिलिंग करके लौट रहे थे, ट्रेनिंग करके, और उनकी आने की आवाज अंदर आ रही थी। एम हैमेल स्टूड अप, तो एम हैमेल क्या होते हैं, खड़े हो जाते हैं, बहुत उदास थे, इन्हीं चेयर अपनी चेयर पे खड़े होते हैं। He wanted to say something but something choked him. वो कुछ कहना चाहते थे लेकिन कुछ उनको चौक कर रहा था, कुछ उनको अंदर से परेशान कर रहा था। He could not go on, इसलिए वो कुछ कह नहीं सके। तभी वो पीछे ब्लैक बोर्ड की तरफ मुड़ते हैं, टुक अ पीस ऑफ चाक, वो चाक के एक टुकड़ा उठाते हैं, bearing on with all his might, अपनी पूरी ताकत लगा करके जितना बड़ा हो सकता था उतना बड़ा वो लिखते हैं वायला फ्रांस। तभी वो अपनी क्लास को स्टॉप कर देते हैं, दीवार के सामने झुक जाते हैं, बिना एक शब्द बोले वो इशारा करके कहते हैं school is dismissed, you may go. School समाप्त होती है, आप जा सकते हैं। समझ में आया ना इस आंसर को? नेक्स्ट हमारा जो है that is what is the reason that made M Hamel declare that the last lesson which he was going to teach on the on that fateful day was to be the last lesson. क्या वजह थी एम हैमेल ने डिक्लेयर क्यों किया कि ये लास्ट लेसन है? तो M Hamel declare the last lesson that he was going to teach. M Hamel ने जो पढ़ाने जा रहे थे उसको लास्ट लेसन डिक्लेयर किया था, क्योंकि the French district of Alsace and Lorraine have passed into Prussian hands. French district, French की जो district Alsace and Lorraine Prussian hands में चली गई थी, प्रशियन सैनिकों के हाथों में चली गई थी, और जो नए प्रशियन रूलर्स थे उन्होंने फ्रेंच लैंग्वेज को डिसकंटिन्यू कर दिया पढ़ाने से और बोला कि फ्रेंच टीचर्स को यहां से जाना पड़ेगा और यहां पे जर्मन सिखाई जाएगी। इसीलिए एम हैमेल ने उस दिन जो पाठ पढ़ाने जा रहे थे उसको as a last lesson declare किए थे।
आई होप कि आपको समझ में आया होगा। डियर, अगर आपको लगा कि मैंने आपकी हेल्प करी शॉर्ट आंसर और लॉन्ग आंसर को लर्न करने में, तो please subscribe and press bell icon and join your Whatsapp Channel. Link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखो, लगे रहो and take care of yourself also. Thank you so much, bye bye dear.